Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त शिबू। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Structuralism के बारे में। यहाँ पर हम देखेंगे कि Structuralism क्या होता है, इसके रिगार्डिंग अलग-अलग स्कॉलर्स ने किस तरीके का कंट्रीब्यूशन की है, ये सारी चीज़ें आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। अब जब हम Perspective in sociology की बात करते हैं, सोशियोलॉजी में बहुत सारे अलग-अलग पर्सपेक्टिव यानी कि अलग-अलग नज़रियों से हम सोसाइटी को, social interaction, social behaviour, human behaviour को समझने की कोशिश करते हैं। हमने प्रीवियस क्लासेस में इवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव और फंक्शनलिज्म को डिस्कस कर ली है। आज के इस क्लास में Structuralism के ऊपर हम फोकस करने वाले हैं। अब Structuralism ये जो नाम है इससे ही आप लोगों को पता चल रहा है यहाँ पर किसी तरीके का स्ट्रक्चर की बात की जा रही है। Structuralism एक ऐसा पर्सपेक्टिव या फिर एक ऐसा स्कूल ऑफ थॉट है जहां पर ह्यूमन बिहेवियर को एनालाइज किया जाता है उसके अंडरलाइंग स्ट्रक्चर के द्वारा, यानी कि सोसाइटी में किस तरीके का स्ट्रक्चर है वो ह्यूमन बिहेवियर को किस तरीके से शेप कर रहा है, इसके ऊपर फोकस किया जाता है। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात है, Structuralism में हमें दो वर्ड्स मिलते हैं। दो वर्ड को हमें बहुत ज्यादा टाइम पर कंफ्यूजन होती है। एक वर्ड है सोशल स्ट्रक्चर, दूसरा है Structuralism. सोशल स्ट्रक्चर, जब हम सोशल रिलेशनशिप को पढ़ते हैं, लोगों के बिहेवियर किस तरीके का है, तब इसको कहा जाता है सोशल स्ट्रक्चर। ये जो कॉन्सेप्ट है ये अमूमन जो स्ट्रक्चरल फंक्शनलिस्ट है जैसे रेडक्लिफ ब्राउन, इमाइल डुरखेम, ये सारे लोग सोशल स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं। अब सोशल स्ट्रक्चर से थोड़ा अलग होता है Structuralism. Structuralism मेनली फोकस करता है अंडरलाइंग स्ट्रक्चर के ऊपर, यानी कि यहाँ पर डीप एनालिसिस की बात की जाती है। यहाँ पर एक ऐसी स्ट्रक्चर की बात की जाती है जो वर्ल्ड के हर जगह पर लगभग सेम होगी, यानी कि एक जनरलाइज्ड थ्योरी की भी बात की जाती है। अब यहाँ पर अगर आप सिंपली देखो, Structuralism refers to the logical structures of the human mind. Human mind के द्वारा जिस तरीके का स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है, स्ट्रक्चर को एनालाइज किया जाता है, इसी को जब हम स्टडी करते हैं इसको कहा जाता है Structuralism. जैसे आप लोग सभी, आप लोगों के पास मोबाइल फोन्स है, आप लोग मोबाइल फ़ोन के बारे में जानते हो, लेकिन अगर कोई प्रिमिटिव ट्राइब है जिसके पास अभी भी मोबाइल फ़ोन का एक्सेस नहीं है, अगर उसके पास आप मोबाइल फ़ोन को ले जाओ तो वो डर जाएगा, उसको लगेगा कि ये क्या चीज़ है, यानी कि उसके बारे में उसको पता ही नहीं है, उसका जो माइंड है वो ये चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी ही नहीं है। यानी कि यहाँ पर जो उसके माइंड में स्ट्रक्चर है वो मोबाइल फोन को लेके कोई स्ट्रक्चर उसके पास है ही नहीं। यानी कि Structuralism में हम पढ़ेंगे कि ह्यूमन माइंड में किस तरीके से लॉजिकल स्ट्रक्चर्स को क्रिएट किया जाता है और उसको एनालाइज किया जाता है। अब जब Structuralism की बात की जाती है, बहुत सारे अलग अलग थिंकर्स हैं जिन्होंने इस Structuralism में अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। हर किसी का मानना है ये जो स्ट्रक्चरल एनालिसिस है ये कॉन्टेक्स्ट फ्री है, यानी कि हम किसी भी जगह पर इसको पढ़े, इसको हम जनरलाइज कर सकते हैं, ये किसी कॉन्टेक्स्ट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। ये जो एक स्ट्रक्चर होता है अंडरलाइंग, जिसको हम डीप एनालिसिस करके देखेंगे, वो एक कॉन्टेक्स्ट फ्री होता है और जो हर जगह पर हम इसको जनरलाइज कर सकेंगे। इस वजह से Structuralism जो है वो जो थ्योरीज हम क्रिएट करेंगे ये जनरलाइज्ड थ्योरीज होती है जिसका यूनिवर्सल एप्लीकेशन होता है। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं टोटेमिज्म और हिंदू कास्ट सिस्टम। टोटेमिज्म के बारे में आप लोगों को थोड़ा बहुत पता ही होगा। ये एक ऐसा रिलीजियन है जहां पर टोटेम को पूजा किया जाता है, यानी कि कोई भी पेड़ हो, हो सकता है, कोई मछली हो सकती है या भी कोई पशु पक्षी हो सकती है, इनको पूजते हैं और इनको रेस्पेक्ट देते हैं। और दूसरी तरफ हिंदू कास्ट सिस्टम अलग तरीके का चीजें हैं। लेकिन ये जो स्ट्रक्चरलिस्ट है उन्होंने दिखाया है कि इन दोनों के बीच में भी सिमिलरिटीज है, उनके जो स्ट्रक्चर है, बेसिक स्ट्रक्चर है, इनके बीच में भी सिमिलरिटीज है। यानी कि यहाँ पर एक जनरलाइज्ड थ्योरी क्रिएट की जाती है जो कॉन्टेक्स्ट फ्री होती है। अब आशा करता हूं Structuralism का जो बेसिक है उसके बारे में आप लोगों को थोड़ा पता चल गया है। अब आगे जाकर हम इसको और भी डिटेल में पढ़ेंगे, जहां पर आपको ये जो भी कंफ्यूजन अगर आपके दिमाग में है वो सारे क्लियर होने वाली है। तो Structuralism की जब हम स्टार्टिंग की बात करते हैं, Structuralism का स्टार्टिंग होता है लिंग्विस्टिक्स से, यानी कि जहां पर लैंग्वेज को स्टडी किया जाता है, लैंग्वेज की स्ट्रक्चर को पढ़ा जाता है। Structuralism का जो फादर है वो है फर्डिनेंड डी सॉसर। उन्होंने ही पहली बार Structuralism का स्टार्टिंग की थी। उन्होंने देखा था कि जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज में अलग अलग जगहों पर अलग तरीके का लैंग्वेज बोली जाती है, लेकिन उनका जो स्ट्रक्चर है उसमें सिमिलैरिटीज हमें देखने को मिलती है। यानी कि यहाँ पर वर्ड्स अलग हो सकती है, जैसे हमारा <clears throat> मछली, मछली को इंग्लिश में फिश कहते हैं, इसी तरीके से अलग अलग लैंग्वेज में जैसे बंगाली में माछ कहते हैं, अलग लैंग्वेजेस में डिफरेंट तरीके से बुलाया जाता है। लेकिन ये जो वर्ड है, ये वर्ड जो मछली रिप्रेजेंट करती है, ये उन लोगों को पता चलता है। इसके रिगार्डिंग कुछ ग्रामर्स भी होते हैं जो ग्रामर चीज़ों को जोड़ने में मदद करती है। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें पता नहीं होता है कि हम ग्रामर यूज़ कर रहे हैं। जैसे मैं यहाँ पर हिंदी बोल रहा हूँ, यहाँ पर ग्रामर मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये अनकॉन्शियस तरीके से मैं यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि ये मुझे बोलते बोलते ये मेरा एक यूज टू हो गया है जिसके द्वारा मैं आप लोगों के साथ कम्युनिकेट कर पा रहा हूं। यहाँ पर जो स्ट्रक्चरलिस्ट है वो लोग इसी लैंग्वेज के अंडरलाइंग स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहे थे, इसको एनालाइज कर रहे थे। फर्डिनेंड डी सोसार ने पहली बार लैंग्वेज को एनालाइज किया था और उन्होंने देखा था कि वर्ल्ड के जो अलग अलग लैंग्वेजेस है उनके स्ट्रक्चर के बीच में कुछ सिमिलरिटीज है, जहां पर लोग वर्ड्स यूज करते हैं और हर लैंग्वेज में अपना अपना तरीके का ग्रामर होता है। अब फर्डिनेंड डी सोसार ने दो मेन चीजों की बात की है, एक है लैंग्वेज, दूसरा है पेरोल। लैंग्वेज यानी कि जो हमारा ग्रामर यूज होता है, हर लैंग्वेज में हमें कुछ ग्रामर देखने को मिलता है, और दूसरा है पेरोल, जहां पर हमें बोलने की ढंग, अलग अलग लैंग्वेज का बोलने का ढंग ढंग जो होता है वो अलग होता है, हर इंडिविजुअल अपने अलग तरीके से बातों को बताता है। ये दो चीज़ों के ऊपर उन्होंने ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी थी और सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है हमारा लैंग्वेज, यानी कि जो हमारा ग्रामेटिकल रूल रूल से ग्रामर है, ये चीज़ें मेनली हमारा फोकस का है और हर जगह के लैंग्वेज में कुछ ना कुछ ग्रामर होता ही है। अब यहाँ पर जो हमारा लैंग्वेज है, फर्डिनेंड डी सोसार ने जो लैंग्वेज को एनालाइज किया था, उन्होंने देखा है कि जो लैंग्वेज है ये लोगों के ज़िंदगी में इंटरनलाइज्ड हो जाती है, यानी कि लोग रोज रोज बोलते बोलते वो उनके ज़िंदगी में इंटरनलाइज्ड हो जा रही है। वो लोग ग्रामर यूज़ कर रहे हैं, अलग अलग तरीके का ग्रामर यूज़ कर रहे हैं, लेकिन उनको पता नहीं चल रहा है, उनके अनकॉन्शियस माइंड में उनका नॉलेज एक जम जाता है, यानी कि उनका नॉलेज हो जाता है उस चीज़ को लेकर, तब वो लोग ऑटोमेटिकली उस चीज़ को बोल पाते हैं। यहाँ पर जैसे हमारा एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, शिबू इज ईटिंग फिश, मैंने अपना नाम ही लिया है, शिबू इज ईटिंग फिश, यानी कि यहाँ पर शिबू जो है वो फिश को खा रहा है। यहाँ पर हिंदी में भी अगर आप लिखोगे तो ये होगा शिबू मछली खा रहा है। अब ये दोनों के जो वर्ड्स है उनको अगर आप एक एक करके ट्रांसलेट करोगे तो उसका मीनिंग अलग हो जाएगा। अगर शिबू इज ईटिंग फिश को मैं बदल दूं, वर्ड्स को अगर बदल दूं, यहाँ पर फिश इज ईटिंग शिबू कर दूं तो इसका मीनिंग टोटल चेंज हो जाएगा, या फिर ईटिंग फिश इज शिबू, इस तरीके का अगर हम बदलाव कर देंगे तो हमें ये जो वर्ड्स है, वर्ड का जो मीनिंग है ये ही टोटल बदल जाएगा। अब लैंग्वेज में हमें क्या देखना होता है, हम चाहे या फिर ना चाहे हम कुछ ग्रामेटिकल वर्ड्स यूज कर रहे हैं। जैसे हिंदी बोल रहा हूं, शिबू मछली खा रहा है, इसको हम उल्टे फुल्टे तरीके से नहीं बोलेंगे। क्यों? क्योंकि ये चीज हमारे जिंदगी में इंटरनलाइज्ड हो जाती है। हम लोगों के लोगों से सीखते हैं, लोग किस तरीके से बातें बोलते हैं, ये सारे चीजें हम सीखते हैं। यानी कि जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज का एक स्ट्रक्चर होता है, इस स्ट्रक्चर को हम फॉलो करते रहते हैं। अब इसी ये जो चीजें हैं, इस चीज को ही जो सोशल साइंसेस के थ्योरिस्ट है वो अपने सोशल साइंसेस के चीज़ों में अप्लाई करते हैं। जैसे अगर हम एग्जाम्पल ले कल्चर की, कल्चर में भी इसी तरीके का एक अंडरलाइंग स्ट्रक्चर होता है। हमारा लाइफ में हम हर रोज कुछ ना कुछ कल्चरल चीज़ें फॉलो करते हैं, कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं जो हमारी सोसाइटी हमें रोज नहीं बताती है, लेकिन हमें वो सारे चीज़ें पता चल जाती है। हम अनकॉन्शियस माइंड से ही उसको फॉलो करते हैं। जैसे कोई मंदिर हो गया, मंदिर में हम जूते बाहर निकाल के ही जाएंगे, जो बड़े बुजुर्ग है उनको हम रेस्पेक्ट करेंगे। ये सारे चीज़ें हमारे डे टू डे लाइफ में प्रैक्टिस करते करते इंटरनलाइज हो गई है। ये चीज़ों के बारे में अब हमें सोचना नहीं पड़ता है। यानी कि कल्चर में भी कुछ रूल्स रेगुलेशंस है, इसी तरीके से हमारा सोसाइटी में भी कुछ रूल्स रेगुलेशंस है जो हमारे बिहेवियर को बदल देता है या फिर हम किस तरीके से बिहेव करेंगे उसके ऊपर बहुत ज्यादा रोल प्ले करता है। अब हम आते हैं सोशल साइंसेस में किस तरीके से Structuralism को देखा जाता है। हम जब स्ट्रक्चरल एंथ्रोपोलॉजी या फिर सोशियोलॉजी की बात करें, यहाँ पर अगर हम किसी एक स्कॉलर का नाम लेंगे वो है Claude Levi Strauss. Claude Levi Strauss को फादर ऑफ स्ट्रक्चरल एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। उन्होंने जो लिंग्विस्टिक में जिस तरीके से Structuralism को यूज किया गया था उसको उन्होंने एडॉप्ट करते सोशल साइंसेस में यूज किया था, खासकर एंथ्रोपोलॉजी में उन्होंने इसको यूज किया था। उन्होंने देखा था कि जो हमारा सोसाइटी है, सोसाइटी में भी एक अंडरलाइंग स्ट्रक्चर है, हर जगह पर हमें एक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। अब ये जो स्ट्रक्चर है ये सिर्फ ओवर्ट स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रही है, यानी कि ऊपर ऊपर से जो स्ट्रक्चर दिखाई देगा उस स्ट्रक्चर के ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा है। यहाँ पर deeper and unconscious logical structure की बात की जा रही है, यानी कि जो हमारा स्ट्रक्चर के अंदर है, जो हम हर जगह पर जनरलाइज कर सकेंगे, इस तरीके का एक डीप स्ट्रक्चर को एनालाइज करते हैं Claude Levi Strauss. Claude Levi Strauss ने बहुत सारे वर्ड का यूज करके इस स्ट्रक्चर को समझाने की कोशिश की थी। उन्होंने Binary Opposition को यूज किया था। उनके हिसाब से जो स्ट्रक्चर है वो एक मॉडल होता है, ये रियलिटी में नहीं होता है, ये एक मॉडल होता है जिसके द्वारा हम सोसाइटी के स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं। अब एक एक करके हम Claude Levi Strauss ने किस तरीके का कंट्रीब्यूशन दिया है उनको समझने की कोशिश करते हैं। उनका जो कॉन्सेप्ट है वो है Binary Opposition. Binary Opposition में हम दो एक्सट्रीम अलग तरीके का चीज़ों की बात करते हैं। बाइनरी ऑपोजिशन का कॉन्सेप्ट के बारे में Levi स्ट्रॉस बात करते हैं। उनके हिसाब से हमारे दुनिया में जो भी चीज़ें हैं या फिर जो भी घटनाएं घटती है वो हमेशा प्यार में ही रहती है, यानी कि एक अगर कोई भी घटना हो उसका ऑपोजिट में दूसरा एक घटना हो, होगा ही होगा। जैसे अगर हमारा डे है तो नाइट है, लाइफ है तो डेथ भी है, फास्ट कोई चल रहा है तो कोई स्लो चल रहा है, कुछ चीज़ें रॉ है तो कुछ चीज़ें कुक्ड है, कुछ चीज़ें गुड है तो कुछ चीज़ें एविल है। इस तरीके से हम जब चीज़ों को समझते हैं, हमारा जो ह्यूमन माइंड है वो जब चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं वो हमेशा दो ऑपोजिट चीज़ों के बारे में सोचकर ही चीज़ों को एनालाइज करती है। यहाँ पर अगर हमें दिन का पता चलना चाहिए तो हमारे पास नाइट जो है यानी कि रात जो है उसका कॉन्सेप्ट होना ज़रूरी है। इस तरीके से ही Claude Levi Strauss ने Structuralism के बारे में बात की है कि हमारा सोसाइटी में जो भी घटनाएं घटती है, जो भी स्ट्रक्चर है, एक स्ट्रक्चर का दूसरा ऑपोजिट एंड भी होता है। हम जो भी चीज़ें सोचते हैं या फिर जो भी घटनाएं घटती है उसको हम कॉन्ट्रास्ट में ही देखते हैं, दो ऑपोजिट एंड की तरह ही हम देखने को कोशिश करते हैं। अब ये जो Structuralism है, Structuralism में हमारा ह्यूमन फिलोसॉफी, कल्चर या फिर लैंग्वेज, किसी भी चीज़ को हम स्टडी करें उसको हम बाइनरी ऑपोजिशन में ही देखने की कोशिश करते हैं, यानी कि स्ट्रक्चर हमेशा बाइनरी ऑपोजिशन में ही होता है। अब इसी के रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट है माइथ। माइथ यानी कि वो सारे कहानी जो हम लोग एक दूसरे को बताते हैं या फिर जो हमारे बुक्स में भी लिखी हुई होती है। माइथोलॉजी वो सारे स्टोरीज होते हैं जो किसी भी एक जगह के लिए इंपॉर्टेंट होती है, जो भी हिस्टोरिकल इवेंट्स है, ट्रेडिशनल स्टोरीज है, उनको हम कहते हैं माइथ। अब ये जो माइथ है ये कुछ बिलीफ और प्रैक्टिसेस हमें प्रोवाइड करती है, हमारे कुछ नेचुरल फेनोमेना को हमें समझाने की कोशिश करता है। जैसे अगर हम हिंदू की बात करें, हिंदुइज्म में हमारा एक बुक है महाभारत। महाभारत में हमें समझाया जाता है कि किस तरीके से हमें रहना चाहिए, हमारा बिहेवियर किस तरीके से होना चाहिए, कौन सा चीज़ सही है, कौन सा चीज़ गलत है, ये सारी चीज़ें, कौन हमारे लिए भगवान है, किनको हमें पूजना चाहिए, हमारा बिलीफ पैटर्न किस तरीके से होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हमें समझाते हैं वो बुक। इसी तरीके से बहुत सारे अलग अलग रिलीजन में अलग तरीके का बुक्स हमें देखने को मिलता है। तो माइथ बेसिकली एक ऐसा स्टोरीज होती है जो हमें हमारे आसपास के जो भी घटनाएं हैं उसको हमें समझाने में मदद करती है, हमारा बिलीफ प्रैक्टिस किस तरीके से होगा इसको एक्सप्लेन करता है। अब इसी माइथ को Claude Levi Strauss ने एनालाइज किया था। उन्होंने देखा था कि ये जो माइथ है हर जगह पर देखने को मिलती है, यानी कि किसी भी सोसाइटी में आप चले जाओ इस तरीके से कुछ माइथोलॉजी आपको देखने को मिलेगा, जहां पर कुछ कहानियां है उसके रिलेटेड, उस सोसाइटी के रिलेटेड, वहां पर अलग अलग स्ट्रक्चर की बात की जाती है, किसको पूजना चाहिए, कौन सही है कौन गलत है, इसके रिगार्डिंग कुछ माइथ्स होते हैं। अब इस माइथ हमें हर जगह पर देखने को मिलता है और इसका जो पर्पस होता है ये होता है हमें सही चीजों का पता लगाना। ये एक ऐसा लॉजिकल मॉडल होता है जो हमें कॉन्ट्राडिक्शन से बाहर निकालता है, यानी कि हमें डे टू डे लाइफ में किस तरीके से बिहेव करना है उसके बारे में हमें बताता है। यानी कि ये माइथ को भी हम एक Binary Opposition की तरह देख सकते हैं, जहां पर हमें समझाया जाता है कि कौन सा चीज सही है और कौन सा चीज गलत है, कौन सा चीज अच्छा है कौन सा चीज बुरा है। यहाँ पर माइथ में हमें बहुत सारे अलग अलग तरीके का एलिमेंट्स देखने को मिलता है। जब माइथ को पढ़ने की कोशिश की थी Levi स्ट्रॉस ने, तो उन्होंने इसको बहुत सारे अलग अलग एलिमेंट्स में डिवाइड कर दी थी और इनको उन्होंने Binary Opposition में ही देखने की कोशिश की थी। अब यहाँ पर हम देखते हैं अलायंस थ्योरी के बारे में। अलायंस थ्योरी के बारे में भी Levi स्ट्रॉस ने बात की है। यहाँ पर हमें दो तरीके का थ्योरी देखने को मिलता है किनशिप के रिलेटेड, यानी कि लोगों के साथ रिलेशनशिप किस तरीके से होगा, कौन किसके साथ शादी करेगा, इसके रिगार्डिंग हमें दो तरीके का थ्योरीज देखने को मिलता है। एक है डिसेंट थ्योरी, दूसरा होता है अलायंस थ्योरी। डिसेंट थ्योरी में हमें बताया जाता है कि हमारे पूर्वज कौन है, किनसे हम आते हैं, इस तरीके का चीजें हमें बताई जाती है और किसके साथ किसका किस तरीके का रिलेशन होगा वो हमें समझाया जाता है। और दूसरी तरीके का जो थ्योरी है वो है अलायंस थ्योरी। अलायंस थ्योरी में हमें बताया जाता है कि किसके साथ हम शादी कर सकते हैं, ये हमें बताया जाता है। यानी कि हमारा जो एक्सचेंज है, जो ह्यूमन एक्सचेंज होता है वो किस तरीके से होगा, यहाँ पर इस चीज के ऊपर फोकस किया जाता है। हमने अभी तक बातें की है कि Claude Levi Strauss एक स्ट्रक्चरलिस्ट है, उन्होंने सोसाइटी का जो अंडरलाइंग स्ट्रक्चर है उसको समझने की कोशिश की है। उन्होंने किनशिप स्टडीज में अलायंस थ्योरी का यूज किया है और उन्होंने देखा है कि लोग किस तरीके से एक्सचेंज करते हैं एक दूसरे के साथ। जैसे हमारा मैरिज जो होता है वो बेसिकली एक सिस्टम ऑफ एक्सचेंज होता है। यहाँ पर किसके साथ किसके शादी होगी और कौन किसके घर पे जाएगा, इसके बारे में हमें पहले से ही बता दिया जाता है। जैसे कोई भी एक लड़की अगर हो, नॉर्मली पेट्रीलिनियल सोसाइटी हो, वहां पर लड़की को लड़के के घर में ही जाना होगा। अगर मेट्रीलिनियल सोसाइटी हो तो लड़के को लड़की के घर में जाकर रहना पड़ेगा। इस तरीके का एक्सचेंज का सिस्टम हर जगह पर होता है और इसी को उन्होंने एनालाइज किया था। यहाँ पर मेनली वर्ल्ड के ज्यादातर हिस्सों में वोमेन्स को ही एक्सचेंज किया जाता है।
और उनको एक गुड की तरह यानी कि कोई भी एक सामान की तरह ट्रीट किया जाता है। ये अलायंस थ्योरी में Levi Strauss ने बताया है। अब ये जो अलायंस है इसका मेन रीजन क्या है, इसका मेन पर्पस होता है इंसेस्ट टेबू, यानी कि आप किसके साथ रिलेशनशिप में नहीं रहोगे ये आप लोगों को बताता है ये अलायंस थ्योरी। यहाँ पर आप हर किसी इंसान के साथ सेक्स में इंटरेस्टेड नहीं हो सकोगे। हमारे पास सोसाइटी में दो तरीके का चीजें होती है, एक है नेचुरल, दूसरा होता है कल्चरल। जैसे नेचुरल इंस्टिंक्ट हमें कहता है कि हम किसी भी इंसान के साथ सेक्स कर सकते हैं, लेकिन हमारा दिमाग हमें बताएगा कि हम किसके साथ सेक्स कर सकते हैं। जैसे आपका सिस्टर या फिर आपके मदर, इनके साथ आप सेक्स नहीं करोगे क्योंकि ये आपको सोसाइटी सिखाती है, ये आपके दिमाग में बैठ जाता है, आपके दिमाग में एक स्ट्रक्चर क्रिएट हो जाती है। इसी इंसेस्ट टेबू को बचाने के लिए हमारी सोसाइटी में कल्चर का जन्म होता है। यहाँ पर कल्चर के द्वारा हमारे मैरिज हम किसके साथ कर सकते हैं इसका कुछ रूल्स रेगुलेशन बनाया दिया जाता है ताकि हमारा जो सोसाइटी है वो अच्छी तरीके से मेंटेन रह सके और लोगों के बीच में एक बेहतर रिलेशनशिप बन सके। यहाँ पर जो ह्यूमन ग्रुप्स है उनके बीच में कुछ रिलेशनशिप तैयार करने के लिए इंसेस्ट टेबू क्रिएट किए जाते हैं और इसी के द्वारा हमारा धीरे-धीरे कल्चर तैयार होता है। हम पहले सारे नेचुरल चीज़ों के ऊपर पहले लोग फोकस करते थे, लेकिन आजकल कल्चरली कौन कौन सा चीज़ सही है कौन सा चीज़ गलत है इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं। जैसे आप लोग देखोगे कि आपके आसपास जो भी लोग हैं शादी के टाइम पर गोत्र देखते हैं, कौन सा वंश है या फिर कौन सा टाइटल से शादी कर रहे हैं ये भी देखते हैं। ये सारी चीज़ें हमारा कल्चर का हिस्सा है, ये सारी चीज़ें हमारा अलायंस थ्योरी का पार्ट है। यानी कि यहाँ पर सिर्फ डिसेंट को नहीं देखा जाता है, यहाँ पर अलायंस के द्वारा लोग एक दूसरे के साथ शादी करते हैं। अब आज के क्लास में हमने Structuralism के बारे में समझने की कोशिश की है। आशा करता हूं आप लोगों को चीज़ें समझ में आ गई है। अगर फिर भी कोई दिक्कत हो तो वापस क्लास को रिपीट करके देखना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्लासेस आप लोगों को कैसी लग रही है। तो आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग is caring. मिलते हैं अगली सेशन में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।